आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही बढ़िया यूनिक और न्यू रेसिपी। आपने सोचा भी नहीं होगा कि कच्चे आलू का यूज़ करते हुए आप इतनी बढ़िया रेसिपी तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की स्टार्ट करते हैं इसे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये दो आलू लिए हैं, आलू कच्चे हैं और आपको आलू को धोकर साफ़ कर लेना है और इसे छील लेना है। तो इसका छिलका हटा लेंगे हम। अगर आप इसका छिलका नहीं हटाना चाहते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बिना छिलका हटाए भी आप ये रेसिपी तैयार कर सकते हैं। बट अच्छी तरीके से आलू को पहले धो लेना ताकि इसमें मिट्टी वगैरह ना रहे, क्योंकि आलू के छिलके में मिट्टी ज़्यादा रहती है। तो इसे अच्छी तरीके से वॉश करना, तभी आप इसे छिलका सहित इस्तेमाल करना। तो मैं तो यहाँ पर इसका छिलका हटा रही हूँ। आप अपने घर पर एक बार ये रेसिपी ज़रूर बनाकर देखना, सच में बहुत ही लाजवाब बनती है ये रेसिपी और घर में बच्चे हों या बड़े सभी को ये पसंद आती है। तो यहाँ पर दोनों आलू मैंने छील कर तैयार कर लिए हैं। तो बस अब चलते हैं हम अगले प्रोसेस की ओर। अब हमें आलू को घिस कर तैयार करना है। तो आपको एक ग्रेटर लेना है और इस तरीके से आलू को घिस लेना है। आपको यहाँ एक बात का और ध्यान रखना है कि ये जो ग्रेटर है ना, ये आपको मीडियम साइज़ वाला या बारीक वाला लेना है। मोटा वाला ग्रेटर आपको यहाँ यूज़ नहीं करना है। हमें ये जो आलू है ना, थोड़े बारीक ही चाहिए, बहुत ज़्यादा मोटे लच्छे इसके नहीं चाहिए। तो यहाँ पर मैंने ये बारीक वाले ग्रेटर से घिस कर ये आलू तैयार किए हैं और आप भी इसी तरह इनको तैयार करें। तो अब ये मैंने दोनों आलू घिस कर तैयार कर लिए हैं। अब ये जो आलू है ना, इनमें काफ़ी सारा पानी है और अगर हम इन्हें ऐसे ही यूज़ करेंगे तो रेसिपी बढ़िया नहीं बनेगी। तो अब हम इन आलू को निचोड़ लेंगे, इनका सारा पानी निकाल देंगे। तो मैंने इन्हें एक छलनी में डाल दिया है और इस तरह स्पून से दबा दबा कर मैं इन्हें निचोड़ रही हूँ। आप चाहें तो एक कॉटन के कपड़े में डालकर भी इन्हें निचोड़ कर इनका पानी हटा सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, सारा पानी हमने इनका निकाल दिया है और आलू एकदम बढ़िया तैयार हो गए हैं। तो बस अब आलू को हम अलग रख देते हैं और ये जो बोल में पानी निकल कर आ गया है ना, इसमें काफ़ी सारा स्टार्च है, इसको आपको फेंकना नहीं है। आप इसे अपनी स्किन के लिए यूज़ कीजिए, बहुत ही इफ़ेक्टिव है ये स्किन के लिए। स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम को ये दूर करता है। अब ये जो आलू के लच्छे हैं, जो हमने पानी निकाल कर तैयार किए ना, इन लच्छों को हम एक बोल में डाल देंगे। और अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए डाल रहे हैं चावल का आटा। तो मैंने यहाँ पर इसमें तीन चम्मच चावल का आटा डाला है। साथ ही मैं इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप अरारोट का यूज़ करें या फिर केवल चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें आधा चम्मच जा रहा है नमक और आधा चम्मच इसमें जा रहा है काली मिर्च का पाउडर। बस ये दो मसाले ही डालने हैं और मसाले हमें इसमें नहीं डालने हैं। अब इन्हें हम बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे।
इसमें आपको पानी वगैरह बिल्कुल नहीं डालना है। अब मैं इसे हाथों से मिक्स करूँगी ताकि से ये एक डो फॉर्म में तैयार हो जाए। इसमें पानी नहीं डालना है क्योंकि आलू में जो मॉइस्चर है ना, उसी से ये एक डो फॉर्म में आ जाएगा। बिल्कुल भी ये बिखरा बिखरा सा नहीं रहेगा, रूखा रूखा सा नहीं रहेगा, एकदम बंध जाएगा। ये देखिए, हाथों से इस तरीके से अच्छे तरीके से दबा दबा कर आपको इसे बांध लेना है। एक डो की तरह ये तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर ये सारी चीज़ें एक साथ आ चुकी हैं, तो अब चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। तो गैस पर मैंने एक पैन रखा है और इसमें आपको एक चम्मच भरकर ऑयल डाल देना है पैन में और इस ऑयल को आपको अच्छी तरीके से पैन में फैला देना है। आप चाहें तो तवा का यूज़ भी कर सकते हैं। अब हम इसे हल्का सा गर्म होने देते हैं। गैस का फ्लेम मैंने लो रखा है और अब जो हमने आलू वाला डो तैयार किया था ना, आलू और चावल का आटा कॉर्नफ्लावर का, वो हम तवे में रखेंगे और इस तरीके से उसे हाथों से फैलाएंगे। इसके ये जो किनारे हैं ना, इन्हें भी आप हाथों से ठीक करते जाइए और एक जैसा इसे तैयार कीजिए, कहीं से पतला कहीं से मोटा नहीं रखना है। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया तरीके से इसे हमने तैयार कर लिया है। इसके जो किनारे हैं ना, वो मैं स्पैचुला से ठीक कर देती हूँ, टेढ़े मेढ़े नहीं रहेंगे, एकदम बढ़िया एक जैसे ये किनारे तैयार हो जाएंगे। अब ये आप देखिए, मैंने इसे बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखा है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बनाया है। मीडियम थिकनेस का मैंने इसे तैयार किया है। सभी तरफ से इसे एक जैसा कर दिया है। तो बस अब हम इसे कवर कर देते हैं और लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक के लिए इसे कुक होने देते हैं। जब तक ये सिक रहा है ना, तब तक हम इसके लिए एक सॉस तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने two tablespoon tomato sauce लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़े से चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा ऑरिगेनो और अब इसमें जाएगा थोड़ा सा मिक्स हर्ब और साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। अब हमें सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। अब ये हमारा इंस्टेंट Pizza सॉस हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अगर आप इस तरह तैयार नहीं करना चाहते तो केवल टमाटो सॉस का भी यूज़ आप कर सकते हैं। तो बस अब तीन चार मिनट बाद इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ऊपर से ये सूख चुका है, तो इसका मतलब नीचे से भी ये सिक चुका होगा। तो हम इसे पलट देते हैं और ये देखिए हल्का सा सिक चुका है, हल्का गोल्डन हो चुका है ये। तो अब हम इसके ऊपर लगाएंगे सॉस जो हमने बनाकर तैयार किया है। तो ये सॉस मैंने स्प्रेड कर दिया है। गैस का फ्लेम अब आपको एकदम लो ही रखना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। पूरे बेस पर आपको इस तरीके से ये इंस्टेंट Pizza सॉस स्प्रेड कर देना है। अगर आप ये इंस्टेंट सॉस नहीं लगाना चाहते तो आप केवल टमाटो सॉस भी लगा सकते हैं। और अब हम इसके ऊपर लगाएंगे कुछ वेजिटेबल्स। तो मैंने यहाँ पर ली है शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर। आप चाहें तो इसके ऊपर और भी वेजिटेबल्स जो आपको पसंद हो वो लगा सकते हैं। आप इसके ऊपर स्वीट कॉर्न वगैरह भी लगा सकते हैं। तो मैंने तो केवल टमाटर, प्याज और कैप्सिकम लगाई है। इससे भी काफ़ी अच्छा लगता है ये pizza.
ये देखिए वेजिटेबल्स लगाने के बाद ये कितना सुंदर दिख रहा है और इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए हम इसके ऊपर डाल देंगे ये मोज़रेला चीज़। तो चीज़ को मैंने इसके ऊपर घिस कर डाला है। चीज़ यहाँ पर आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे तो बच्चों को चीज़ खाना बहुत ही पसंद होता है, तो मैं थोड़ा ज़्यादा ही डालूंगी इसके ऊपर चीज़। अब चीज़ डालने के बाद मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़ा सा मिक्स हर्ब, थोड़ा सा ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास ये नहीं है तो जो pizza के साथ छोटे-छोटे पैकेट आते हैं ना सीजनिंग के, अगर वो है ना आपके पास तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। या फिर आपके पास वो भी नहीं है तो आप ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला डालकर भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये सीजनिंग वगैरह इसके ऊपर डाल दी है। तो बस अब हम इसे कवर करेंगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए और गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। अब तीन चार मिनट बाद ये देखिए चीज़ पूरी तरीके से मेल्ट हो चुका है और बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है, एकदम परफेक्टली ये कुक हो चुका है। अगर इस स्टेज पर आपको लगे कि चीज़ पूरी तरह मेल्ट नहीं है तो एक से डेढ़ मिनट और पकाएं। तो मैंने यहाँ पर इसे प्लेट में निकाल लिया है और गर्मा गर्म इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना परफेक्टली कुक हुआ है ना, बहुत ही यमी लग रहा है। तो है ना बहुत ही आसान कच्चे आलू का यूज़ करते हुए घर पर ये टेस्टी सा pizza तैयार करना। मैं यहाँ पर इसे pizza कटर से कट कर रही हूँ, आप नाइफ से भी कट कर सकते हैं, आप जैसे पीसेस चाहें वैसे इसके कट कर सकते हैं। बहुत ही delicious रेसिपी है और झटपट से तैयार हो जाती है। तो एक बार तो इस रेसिपी को ट्राई करना बनता ही है। अब जब आप घर में इस तरह ये pizza तैयार कर लेंगे ना तो आपके बच्चे मार्केट का pizza खाना तो भूल ही जाएंगे। बहुत ही delicious रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो।